नमस्कार मैं हूँ दिवांचली मोहित्रा टीवी का मोस्ट कॉंट्रोवर्शिल शो बिग बॉस सालों से फैन्स को एंटेटेन करता आ रहा है अभी तक इस शो के 12 सीजन्स आ चुके हैं हाल ही में दिपिका कक्कर ने बिग बॉस 12 का खिताब अपने नाम किया है कुछ नाइम पहले हमने आपको इस बात की जानकारी दी थी कि सल्मान दिपिका के सीजन को जीतने और शो की गिरती टी आर्पी के चलते अब इस शो के नए सीजन को होस्ट नहीं करेंगे खबरें तो ये भी है कि चैनल और बिग बॉस के मेकर्स के बीच कॉन्ट्राक्ट खत्म हो चुका है और प्रड़क्शन हाउस इसे रिन्यू करने की प्लानिंग भी नहीं कर रहा है ऐसी संभावनाई भी है कि शो आने वाले समय में दूसरे चैनल पर शिफ्ट हो जाए खबरे हैं कि सलमान ने न सिर्फ शो के साथ संबंध खत्म करने का फैसला लिया है बलकि चैनल के साथ भी वो आगे काम नहीं करना चाते है मेडिया रिपोर्ट्स की माने तो अब शायद बिग बॉस का नया सीजन आये ही ना बता दें कि इस बार का सीजन बिग बॉस के इतिहास का सबसे कम टी आरपी लाने वाला शो था ना ही ये टीवी स्टार्स को पसंदाया था और ना ही ये दर्शकों को लुपा पाया साथ ही बिग बॉस के कंटेस्टेंस भी इतने जबरदस्त नहीं थे जिसकी वज़े से इस बार के शो को देखा जाता कहना गलत नहीं होगा कि बिग बॉस का इस बार का सीजन बुरी तरह से फ्लॉप रहा शायद ही वज़ा है कि मेकर्स अब इस शो को बंद करने का फैखा ले रहें वैसे आपको क्या लगता है बिग बॉस का नया सीजन आना चाहिए या नहीं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और टीवी से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ झाल